हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. So guys, आज की वीडियो में हम सीखेंगे ब्यूटीफुल और लेटेस्ट टू इन वन आउटफिट की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। क्योंकि ये टू इन वन आउटफिट है तो हम इसको gown की तरह भी पहन सकते हैं और कुछ ही सेकंड में हम इसको साड़ी की तरह भी वेयर कर सकते हैं। पहनने के बाद आप इसका लुक देख सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल और एलिगेंट आया है। सो, इस तरह का two in one outfit Instagram पर आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, जिसकी मुझे रिक्वेस्ट भी आ रही थी। तो इसको मैंने प्लेन फैब्रिक और लेस के साथ डिज़ाइन किया है, बट आप अपनी पसंद के किसी भी डिज़ाइनर फैब्रिक के साथ इसको बना सकते हैं। राइट now festive season चल रहे हैं और नेक्स्ट वेडिंग सीज़न स्टार्ट होने वाला है, तो आप इस आउटफिट को बना सकते हैं। बहुत ही लेटेस्ट और ट्रेंडी डिज़ाइन है। सो गाइज, वीडियो को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें, because कुछ लोग वीडियो बिल्कुल भी नहीं देखते और कमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं, जैसे आपने फैब्रिक कितना लिया है, कौन सा लिया है एंड ऑल that. सो ये सब छोटी छोटी चीज़ें तो मैं वीडियो के स्टार्ट में यानी कटिंग से पहले ही बता देती हूँ। बाकी जितने भी स्टेप हैं वो मैं आगे वीडियो में डिटेल में बताती चलती हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें अगर आपको ये आउटफिट बनाना है। एंड ये है हमारा gown का लुक। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके शेयर कर दें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो हमारे आउटफिट का जो मेजरमेंट है वो कुछ इस तरह से है। रेडी लेंथ पचपन इंच है और बाकी जो मेजरमेंट है वो हमने बॉडी से लिया है। तो इस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने सात मीटर जॉर्जेट ली है, जिसमें हम दुपट्टा और gown बनाएंगे। और इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करने के लिए जो मैंने लेस ली है ये नेट की लेस है जो कि आठ मीटर है। इसके ऊपर रेशम और सीक्वेंस वर्क है। सो यहाँ पर मैंने आठ मीटर लेस ली है। अगर आप दुपट्टे की चौड़ाई चालीस इंच तक लेंगे तो आपको कम से कम नौ मीटर ये लेस लेनी होगी। इसके बाद जो हमने लाइनिंग ली है वो मैंने चार मीटर रियॉन फैब्रिक लिया है। सो गाइज़, जो gown की लेंथ है वो पचपन इंच है, इसी के अकॉर्डिंग मैंने जो लाइनिंग है वो चार मीटर ली है। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना जॉर्जेट वाला जो फैब्रिक है इसमें से हम अपना दुपट्टा निकालेंगे। तो यहाँ पर मैं दुपट्टे की जो लेंथ है वो ढाई मीटर ले रही हूँ। आप अगर पल्ला ज़्यादा लेंथ में चाहते हैं तो आप पौने तीन मीटर ले सकते हैं। तो सात मीटर में से सबसे पहले हमने दुपट्टा निकालना है। ये देखिए, ये एक मीटर फैब्रिक को मैंने डबल कर लिया, अब ये दो मीटर हो गया है। इसके बाद आगे की तरफ हम इसमें ढाई यानी आधा मीटर और ऐड कर लेंगे, तो टोटल हमारा ढाई मीटर फैब्रिक दुपट्टे के लिए आ जाएगा। तो अब इसमें से हमने इसको कट कर लेना है। सो इस तरह से ये हमारा दुपट्टे की जो लेंथ है वो कट हो गई है। ढाई मीटर दुपट्टा है और जो साढ़े चार मीटर फैब्रिक है इससे हमारा gown बनेगा। इसको भी साइड में रखेंगे। पहले हम अपने दुपट्टे की चौड़ाई ले लेते हैं। तो यहाँ पर दुपट्टे की जो चौड़ाई है वो मैं थर्टी सेवन इंच पर कट करूँगी। थर्टी सिक्स इंच की चौड़ाई इसकी रेडी रहेगी। तो जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक है यहाँ से हम निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से ये बचा हुआ फैब्रिक भी हम आगे gown में यूज़ करेंगे।
फ़िलहाल ये हमारा दुपट्टा है और इसकी जो चौड़ाई ली है वो हमने 37 इंच ली है, लेंथ इसकी ढाई मीटर है। अब हमने इसको तीनों साइड से फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है और उसके ऊपर लेस लगानी है। ये देखिए तीनों साइड से फोल्ड करना है, बस एक साइड हम इसकी फोल्ड नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने प्लेट्स बनानी है जो कि हमारी gown से अटैच होंगी। तो मैं डायरेक्ट ही जो दुपट्टे के एजेस हैं वो फोल्ड करते हुए लेस लगाती हुई सिलाई लगा दूँगी। तो देखिए बस यहाँ से हम तकरीबन आधा इंच फैब्रिक को सीधी तरफ फोल्ड करेंगे और उसके ऊपर सिंपली लेस रखते हुए किनारे किनारे पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। उसके बाद जो लेस की चौड़ाई है तकरीबन हमारी दो इंच है, तो दूसरे साइड से भी हमने सिलाई लगाकर इसको इस तरफ से सिक्योर कर देना है। तो यहाँ पर हमारी जो लेस है वो कुछ इस तरह से लग गई है। ये देखिए लेस जो है वो हमने तीनों साइड में लगाई है दुपट्टे के। अब ये जो एक साइड यानी अरज़ वाली साइड जो बची है 37 इंच जो हमने कट की थी, यहाँ पर हमने प्लेट्स बनानी है। सो यहाँ पर जो प्लेट्स है वो हमने तकरीबन दो इंच गहरी प्लेट्स बनानी है। फ़िलहाल यहाँ पर मैं एक सवा इंच गहरी प्लेट्स बना रही हूँ जो कि मुझे आगे ओपन करनी पड़ी। इसकी लेंथ ज़्यादा हो गई थी तो वो मैंने बाद में दो इंच गहरी प्लेट्स बना ली थी। तो यहाँ पर आपको दो इंच गहरी प्लेट्स बनानी है। प्लेट्स बनाने के बाद ये वाला जो पार्ट है ये आठ से नौ इंच होना चाहिए। अभी देखिए मेरा ग्यारह इंच है तो ये ज़्यादा है। बाद में मुझे ये ज़्यादा लगा तो मैंने इसको नौ इंच पर कर लिया था। तो बस आपको ये जो प्लेट्स है वो नौ इंच पर बनानी है एंड इस तरह से हमारा जो ये दुपट्टा है वो तैयार हो जाएगा। ये देखिए, सो दुपट्टा हमारा तैयार हो गया है। अब इसको हम साइड में रखेंगे। इसके बाद हम अपना जो gown है उसकी कटिंग करेंगे। तो पहले हम अस्तर वाले फैब्रिक में से टॉप पार्ट के लिए फैब्रिक निकालेंगे। तो यहाँ से कपड़े को हम इस तरह से डबल करेंगे और उसके बाद फोर फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो अपने टॉप पार्ट के अकॉर्डिंग लेंथ और विड्थ निकालने के बाद ये देखिए कपड़ा मैंने फोर फोल्ड करके रखा है और ये बंद वाली साइड मेरी तरफ है। इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने सवा ग्यारह इंच ली है, दस इंच पर इसका बस्ट आएगा और जो लेंथ है वो मैंने सोलह इंच ली है। पंद्रह इंच पर हम टॉप पार्ट रेडी करेंगे। अब इसी के बराबर हमने जॉर्जेट वाले फैब्रिक को भी लिया है। ये देखिए फोर फोल्ड है, दोनों की लंबाई चौड़ाई बिल्कुल बराबर रहेगी, दोनों की जो डायमेंशन है वो सेम रखेंगे। उसके बाद जॉर्जेट वाले पार्ट को मैंने नीचे रख लिया है, लाइनिंग वाले पार्ट को ऊपर, दोनों की बंद वाली साइड एक तरफ रखेंगे। अब यहाँ से शोल्डर का हाफ लेंगे तो मैं साइज़ के अकॉर्डिंग सेवन इंच ले रही हूँ। नेक की जो चौड़ाई है वो हम तीन इंच लेंगे और उसके बाद हमने सेवन इंच पर आर्म होल की लेंथ लेनी है। यहाँ से सीधा मार्क करेंगे और इसको ऊपर मिला देंगे एंड आधा इंच पर हम कंधी डाउन करेंगे।
अब इस वाले मार्क को नेक की चौड़ाई से मिला देंगे, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद हमने यहाँ से बस्ट लेना है, तो अभी ये सवा ग्यारह इंच है, दस इंच पर हम इसकी बस्ट की फिटिंग बनाएंगे इस तरह से। उसके बाद जो भी यहाँ से लेंथ आ रही है इसको हाफ करेंगे, आर्म होल की शेप देंगे। तो ये हमारा बैक आर्म होल है और हाफ से पौने इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की शेप देंगे इस तरह से। इसके बाद हमने अपने वेस्ट का मार्क करना है, तो यहाँ पर हमने वेस्ट का फोर्थ पार्ट प्लस एक इंच करके मार्क करना है क्योंकि हम इसमें डार्ट बनाएंगे। तो साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने साढ़े नौ इंच लिया है। ये हमारे फिटिंग के मार्क हैं, इनको लाइन अप कर देंगे और आगे की तरफ हमारा सवा इंच जो है वो अंदर मार्जिन आ जाएगा इस तरह से। अब देखिए डार्ट में हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो डार्ट का जो गैप है यहाँ से हम पौने चार इंच लेंगे और जो अपेक्स पॉइंट है वो हमें ग्यारह इंच पर लूँगी साइज़ के अकॉर्डिंग। तो ये हमारी डार्ट की लेंथ है और नीचे से जो डार्ट की चौड़ाई है वो हमने एक इंच लेनी है क्योंकि वेस्ट के फोर्थ पार्ट में हमने एक इंच बढ़ाया था। अब यहाँ से हमने डार्ट की शेप देकर इसको मार्क कर देना है। ये सिंपल डार्ट है हमारी। इसके बाद जो हमारा आगे मार्जिन है यहाँ से आधा इंच का मार्क करेंगे और इस मार्क को पीछे डार्ट तक गोलाई देते हुए मिला देंगे। अब इसकी हमने यहाँ से बैक आर्म होल से कटिंग कर लेनी है। इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। उसके बाद नेक की जो चौड़ाई है वो हमने तीन इंच ली थी। बैक नेक की जो लेंथ है वो हम पाँच इंच लेंगे और फ्रंट नेक की लेंथ सात इंच। यहाँ पर नेक की लेंथ और विड्थ आप अपने साइज़ के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। नीचे से भी तीन इंच चौड़ाई लेकर दो बॉक्स बना लेंगे। उसके बाद बैक नेक की जो शेप है वो मैं इस तरह से राउंड में दूंगी और जो फ्रंट वाला नेक है वो हल्का सा वी शेप में इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद हमने अपने बैक नेक की कटिंग करनी है। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारा बैक नेक है। उसके बाद हमने जो डार्ट के मार्क हैं, नॉचेज़ हैं, वो लगा लेने हैं इस तरह से। अब इसमें से हम बैक वाला पार्ट निकाल देंगे। तो ये एक जॉर्जेट वाला पार्ट निकालेंगे और एक हमारा जो लाइनिंग वाला पार्ट है वो निकाल देंगे। एंड ये वाले जो पार्ट है ये फ्रंट के हैं। तो अब इसमें हम फ्रंट के जो नेक की गहराई है वो कट कर लेंगे, साथ में आर्म होल के एक्स्ट्रा कटिंग भी कर लेंगे। तो टॉप पार्ट की कटिंग हो चुकी है। इसके बाद हमने इसके जो नेक है वो बनाने हैं। यहाँ पर नेक मैं अस्तर में बना रही हूँ, आप इसको कैनवास पर भी बना सकते हैं। सिंपली नेक के ऊपर सिलाई लगाकर हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे। सेम इसी तरह से जो हमारा बैक वाला नेक है उसको भी मैं अस्तर पे बनाऊंगी। तो यहाँ से एक पैर की सिलाई लगाकर हमने छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। इसके बाद हमने स्लीव कट करनी है। तो जो जॉर्जेट वाला फैब्रिक है उसको हम इस तरह से फोर फोल्ड करेंगे और यहाँ से अपनी स्लीव की लेंथ लेंगे। तो मैं यहाँ पर स्लीव की जो लेंथ है वो बाईस इंच लूँगी।
सो गाइज़, मैं यहाँ पर बिल्कुल सिंपल स्लीव बना रही हूँ, आप चाहें तो स्लीव का डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं। तो सिंपल स्लीव की मार्किंग करने के बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। जो मेरी स्लीव का मेजरमेंट है साइज़ के अकॉर्डिंग वो कुछ इस तरह से रहेगा। इसके बाद हमने जो स्लीव की ओपनिंग है उसको फोल्ड कर लेना है और उसके ऊपर लेस लगा देनी है। तो ये हमारी जो स्लीव है वो तैयार हो जाएंगी। अब देखिए जो हमारा बैक वाला पार्ट था उसके नेक के ऊपर हमने सिलाई लगाई और छोटे-छोटे कट लगा लिए हैं। इसके बाद हम इसको सीधी तरफ टर्न करेंगे तो ये हमारा जो नेक है वो अस्तर में बन गया है। सेम इसी तरह से जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट था उसके नेक भी हमने फिनिश किया। ये देखिए सीधी तरफ टर्न करने के बाद पहले हमने इसके नेक पर सिलाई लगाई, फिर चारों तरफ सिलाई लगा दी एंड बाद में हमने जो इसके डार्ट हैं वो भी स्टिच कर लिए हैं। अभी जो हमारा बैक वाला पार्ट है उसमें हमने डार्ट नहीं डाले हैं क्योंकि पहले हम इसकी जो कंधी है वो अंडरग्राउंड जॉइंट करेंगे, उसके बाद बैक पार्ट में हम डार्ट डालेंगे। तो देखिए जो अंडरग्राउंड कंधी जॉइंट करते हैं वो कुछ इस तरह से करते हैं। मैं अपनी कई वीडियो में इस तरह की शोल्डर जॉइंट करना सिखा चुकी हूँ, तो मैं यहाँ भी आपको एक बार और बता रही हूँ। ये देखिए दोनों को इस तरह से रखना है, दोनों की राइट साइड जो है वो फ़िलहाल अंदर है। ऐसे करके हम इस तरह से रखेंगे और आधा इंच की सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारी जो कंधियाँ हैं ये आप देख सकते हैं अंडरग्राउंड स्टिच हुई हैं। कंधी जॉइन करने के बाद बैक वाले पार्ट पे हमने चारों तरफ सिलाई लगाकर सिक्योर कर लिया। उसके बाद हमने इसमें डार्ट भी स्टिच कर ली है। अब देखिए ये हमारी स्लीव है जिसके मोरी पर हमने लेस लगा ली है। अब स्लीव को हम इस तरह से रखेंगे यानी शोल्डर के जॉइंट के ऊपर, और यहाँ से हमने सिलाई लगा देनी है। आप चाहे तो फिटिंग लगाने के बाद भी ये दोनों स्लीव लगा सकते हैं। इसके बाद नेक के ऊपर हमने लेस लगानी है। तो यहाँ पर जो हमारी लेस है वो सिंपली नेक के ऊपर इस तरह से रखेंगे और जहाँ पर जो शेप है उसी के अकॉर्डिंग हमने लेस को इस तरह से लगा देना है। सो इस तरह से लेस भी हमने लगा ली है। ये देखिए अब हमने इसकी जो फिटिंग है वो लगा लेनी है। तो यहाँ से हमने यहाँ तक इसकी फिटिंग लगा लेनी है। तो ये हमारा टॉप पार्ट रेडी हो गया है। अब इसी की हेल्प से हम अपना नीचे बॉटम वाला पार्ट भी कट करेंगे। तो पहले हम बैक वाला पार्ट कट करेंगे, यानी जो फ्लेयर है हमारा बैक वाला उसकी कटिंग करनी है। तो कपड़े को हमने इस तरह से डायगनली डबल फोल्ड करना है। ये हमारा बैक वाला पार्ट रहेगा। इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब हमने अपने टॉप पार्ट की जो वेस्ट की गोलाई है वो चेक कर लेनी है। यहाँ पर हमारे टॉप पार्ट की ये देखिए इस तरह से गोलाई जितनी भी होगी उसका हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद अब हमने इसमें एक इंच प्लस करना है। तो मेरे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ये साढ़े नौ इंच आया है। तो साढ़े नौ इंच को हमने इंची टेप को इस तरह से घुमाते हुए रखना है गोलाई में और खुली साइड में हम मार्क कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से जो लेंथ है वो साढ़े ग्यारह इंच मिली है मुझे। तो साढ़े ग्यारह इंच पर हमने इस तरह से गोलाई में थोड़ी थोड़ी दूरी पर डॉट डॉट करके मार्किंग करनी है। उसके बाद ये सभी मार्क को हमने इस तरह से मिला देना है।
इसके बाद हम टॉप पार्ट की लेंथ चेक करेंगे। तो यहाँ पर जो मेरे टॉप पार्ट की रेडी लेंथ है वो पंद्रह इंच रहेगी। तो पंद्रह इंच को हम इस मार्क पर ऊपर की तरफ निकाल देंगे इस तरह से। उसके बाद नीचे की तरफ हम अपने जो लेंथ है रेडी उसकी मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर मेरे gown की जो रेडी लेंथ है वो फिफ्टी फाइव इंच है, तो एक इंच प्लस करके मैंने मार्क कर लिया है। तो फिफ्टी सिक्स इंच पर मेरा ये मार्क आया है। अब देखिए ये यहाँ से इतना जॉइंट पड़ेगा, तो ये दुपट्टे में से बचा हुआ जो फैब्रिक है जो हमने एक्स्ट्रा निकाला था, सो यहाँ से हम इस तरह से रखेंगे, किनारे के ऊपर थोड़ी सी किनारी चढ़ाते हुए जितना ये सिलाई में चला जाएगा। उसके बाद ये जो मेरे पास फैब्रिक है ये मेरी लेंथ के अकॉर्डिंग फिट आया है, तो यहाँ पर मैंने इस तरह से कपड़े को सीधा सीधा रख लेना है। इस तरह से आगे तक हमने इसको बिछा लिया है। उसके बाद ये जो लेंथ थी हमारी मार्किंग की, इसको हमने कट कर लेना है इस तरह से। अब ये बचा हुआ जो फैब्रिक है ये वाला, इससे हम अपना फ्रंट यानी प्लेटेड वाला पार्ट बनाएंगे। तो अभी इसे हम साइड में रखेंगे, पहले हम अपना बैक वाला पार्ट कट करेंगे। यहाँ से चेक कर लेंगे जो भी लेंथ है, या फिर डायरेक्ट इंची टेप को ऊपर कॉर्नर पर रख लेंगे ऐसे करके, और देख लेंगे जो भी लेंथ आई है। अभी इस लेंथ को फॉलो करते हुए हमने हाफ सर्कल मार्क करना है। तो पहले थोड़ी थोड़ी दूरी पर हमने इस तरह से मार्किंग कर लेनी है ताकि जो हमारा सर्कल है वो अच्छे से गोलाई में आए इस तरह से। एंड इन सभी मार्क को हम डायरेक्ट मिला देंगे ताकि ये डार्क हो जाए इस तरह से। उसके बाद हमने कटिंग करनी है। तो देखिए मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। पहले हमने यहाँ से वेस्ट में से कट करना है, उसके बाद सेंटर का नॉच लगाना है एंड नीचे से जो घेरे की गोलाई है ये कट कर लेनी है इस तरह से। सो ये हमारा बैक वाला पार्ट था जो हमने हाफ सर्कल में कट किया। इसमें ये एक साइड में जॉइंट आएगा। अब सिंपली इसको इस तरह से रखेंगे किनारे से किनारे मिलाते हुए, और आधा इंच का दबाव लेकर हमने सिलाई कर देनी है। तो कुछ इस तरह से मैंने ये जो जॉइंट है ये डाल लिया है एंड इसके चारों तरफ मैंने पिन लगाकर इसको सिक्योर कर दिया है ताकि जब हम लाइनिंग कट करें तो ये जॉर्जेट फैब्रिक इधर उधर ना भागे। तो इसी की हेल्प से हमने अस्तर की कटिंग करनी है। सो ये हमारा लाइनिंग वाला फैब्रिक है, इसको हमने डबल फोल्ड करके रखा है। इसके बाद हमने इसको डायगनली फोर फोल्ड कर लेना है ऐसे करके। तो कपड़े को अच्छे से हमने बिछा लिया है, कोई भी सिलवट नहीं होनी चाहिए। उसके बाद ये जो जॉर्जेट वाला हाफ सर्कल है हमने कट किया था, इसके ऊपर हमने इस तरह से रख देना है। जो इसका वेस्ट राउंड है वो उसके बराबर आएगा एंड इसी के बराबर बराबर हमने मार्क कर लेना है ऐसे करके।
एंड इसके बाद जो इसकी लेंथ है, यानी जो हमारा जॉर्जेट वाला फैब्रिक है इसकी लेंथ है, उससे दो इंच कम करके हमने लाइनिंग की लेंथ लेनी है। जो भी लेंथ आएगी हम मार्क कर लेंगे। इसके बाद हमने इसकी कटिंग करनी है। तो देखिए जो हमने वेस्ट में गोलाई में मार्किंग की थी इसकी कटिंग कर लेनी है। एंड यहाँ से जो भी लेंथ आई है उसको चेक कर लेंगे। यही लेंथ को आगे फॉलो करते हुए हमने थोड़ी थोड़ी दूरी पर मार्क करना है। तो जो हमारा फ्लेयर है यानी बॉटम है उसके लिए हम ये अस्तर कट कर रहे हैं। इस तरह से इसकी जो भी लेंथ आई है मार्क कर ली है। अब इसी मार्क के ऊपर हमने इसकी कटिंग कर लेनी है इस तरह से। अब इसमें भी जॉइंट आएगा तो ये नीचे से जो फैब्रिक बचा है इसको इस तरह से रखेंगे, किनारे पर किनारे आधा इंच चढ़ाते हुए रखेंगे। एंड यहाँ से जितनी भी हमारी लेंथ आई थी स्टार्टिंग में वही लेंथ को हमने यहाँ पर कॉपी कर लेना है, साइड से भी एंड आगे से भी। इस तरह से ये जिसके जो जॉइंट है ये नीचे वाले फैब्रिक के बराबर ही कट होंगे। तो इस तरह से हमने मार्क कर लिया है। इसके बाद इसकी कटिंग करेंगे। सो गाइज़, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके शेयर कर दें। और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। साथ ही साथ आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो देखिए ये दोनों जो जॉइंट है ये भी कुछ इस तरह से आएंगे। दोनों को हमने पिन लगाकर सिक्योर कर देना है ताकि ये साइड चेंज ना हो और दोनों जॉइंट एक ही साइड में आए। तो यहाँ पर सिलाई लगाकर मैंने दोनों जॉइंट लगा लिए हैं। एंड इसके बाद आप देख सकते हैं दोनों जॉइंट हमारे एक ही साइड में आए हैं। अब जो अस्तर का घेरा है उसका कमर का राउंड हम अपने टॉप पार्ट के राउंड के बराबर ही रखना है। तो यहाँ से चेक कर लेंगे, दोनों साइड से हमारा एक इंच एक्स्ट्रा रहेगा। तो जो हमारा एक इंच एक्स्ट्रा है वो हमारा मार्जिन है, तो वहीं से हमने सिलाई नीचे तक लगा देनी है। इसी के साथ जो इसका घेरा है वो भी हम तकरीबन क्वार्टर इंच फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। सो इस तरह से दोनों साइड से मैंने सिलाई लगा दी और नीचे से जो इसका घेरा है वो तैयार हो गया है। ये देखिए जो लाइनिंग वाला घेरा है वो हमारा इस तरह से तैयार रहेगा। अब चलिए बॉटम का जो प्लेटेड वाला पार्ट रहेगा फ्रंट का, उसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर जितना भी हमारे पास जॉर्जेट बचा है उसको हम किनारे वाली साइड से डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद मेरे पास जो फैब्रिक बचा है वो 43.5 इंच है। तकरीबन हमारे पास ये सवा दो मीटर फैब्रिक है। तो मेरे पास ये सिर्फ सवा दो मीटर फैब्रिक ही बचा था। आप चाहें तो इसको ढाई मीटर भी ले सकते हैं, जिससे फ्रंट में जो प्लेट्स हैं, फ्लेयर हैं वो ज़्यादा बनेंगे।
और ये इसका अरज़ वाली साइड है, ये देखिए। तो जो अरज़ वाली साइड है वो हमारे फ्रंट पार्ट की लेंथ बनेगी। तो लेंथ के लिए जो हमने बैक वाला घेरा कट किया था हाफ सर्कल में, उसी के बराबर हमने इसकी लेंथ लेनी है। ये देखिए इस तरह से यहाँ से जो किनारे वाली साइड है वो हमने कट कर देनी है। उसके बाद इसकी लेंथ नीचे से चेक करते हुए ले लेना है। अब यहाँ से जितना भी एक्स्ट्रा है वो कट करके हमने निकाल देना है। सो गाइस, बैक वाला पार्ट हमारा अम्ब्रेला शेप में था और फ्रंट वाला पार्ट हमारा सीधा रहेगा। और फ्रंट वाले पार्ट के लिए जो इसकी लेंथ है वो हमने अरज़ वाली साइड से ली है और जिधर किनारे वाली साइड है वहाँ पर हमारी प्लेट्स आएंगी। तो देखिए जितनी भी लेंथ थी उसके अकॉर्डिंग हमने ले लिया। ये किनारे वाली साइड है और ये है अरज़ वाली साइड जो हमारी लेंथ है। तो यहाँ पर कंफ्यूज होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये देखिए अरज़ वाली जो साइड है ये हमारे लेंथ रहेगी। अब यहाँ से आगे की तरफ हम तीन इंच मार्क करेंगे और नीचे तिरछा करके मिला देंगे। तो एक जो साइड है वो मेरी थोड़ी सी अनइक्वल थी, उसी को बस मैं थोड़ा सा तिरछा शेप देकर मार्क करके कट कर लूँगी। आप चाहें तो इसको सीधा भी रख सकते हैं, बस मैं थोड़ा सा साइड से ए लाइन शेप देना चाहती हूँ, इसलिए मैंने इसको तिरछा करके कट कर लिया। ये किनारे वाली साइड है जहाँ से हमारी प्लेट्स बनेंगी। तो ऐसे ही करके फैब्रिक को हम ओपन कर लेंगे। अब हम अपना टॉप पार्ट लेंगे और यहाँ पर हमारे टॉप पार्ट का जितना भी फोर्थ पार्ट है हम उसमें एक इंच प्लस कर लेंगे। तो मेरे मेजरमेंट का अकॉर्डिंग टॉप पार्ट का फोर्थ पार्ट है साढ़े आठ इंच। एक इंच प्लस करने के बाद ये साढ़े नौ इंच हो गया। साढ़े नौ इंच पर मार्क कर लेंगे या फिर छोटा सा एक कट लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए अब ये एक इंच जो एक्स्ट्रा है ये यहाँ सिलाई में यानी मार्जिन में चला जाएगा। अब इस मार्क पर हमने इंची टेप रखना है इस तरह से और आगे की तरफ दस इंच पर हमने फैब्रिक को यहाँ इस तरह से पकड़ते हुए इस मार्क पर रख देना है। यानी हमने यहाँ पर पाँच इंच गहरी प्लेट बनानी है। प्लेट जो है वो हमने वहीं पर बनाकर रखनी है जहाँ पर हमने अभी साढ़े नौ इंच का मार्क किया था सबसे पहले। ठीक है, तो आगे की तरफ जितनी भी प्लेट्स हैं हमारी दस इंच पर ही ऐसे ही करके बनेंगी, यानी पाँच इंच गहरी हमने सभी प्लेट्स बना लेनी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसी के अकॉर्डिंग हमारी यहाँ पर प्लेट्स आ जाएंगी। एंड लास्ट वाली प्लेट को हमने अपने साइज़ के अकॉर्डिंग छोटा बड़ा कर लेना है। तो ये वाली साइड भी मैं साढ़े नौ इंच ही रखूँगी। ये देखिए इस साइड से जितना हमने रखा था उतना ही हमने इस साइड में भी रखना है। तो सबसे लास्ट वाली जो प्लेट है वो मेरी थोड़ी सी ज़्यादा गहरी आएगी। इस तरह से सभी प्लेट्स को हम सेट कर लेंगे। उनको आप चाहें तो पिन लगाकर सिक्योर कर लीजिए या फिर आप डायरेक्ट मशीन पर रख कर भी इसको स्टिच कर सकते हैं ऊपर से। उसके बाद हम इस पर आयरन कर लेंगे। तो यहाँ पर जितनी भी प्लेट्स मैंने डाली थी ऊपर से सिलाई कर ली, उसके बाद इसके ऊपर मैंने आयरन कर ली। एंड लास्ट वाली प्लेट आप देख सकते हैं ये दो इंच एक्स्ट्रा यानी सात इंच गहरी प्लेट बनी है।
ये देखिए इस तरह से हमने प्लेट्स पर आयरन की एंड नीचे का जो बॉटम था वो भी मैंने क्वार्टर इंच फोल्ड करके सिलाई लगा ली है। सो ये हमारा फ्रंट वाला जो पार्ट है यानी फ्लेयर है वो इस तरह से तैयार हो गया है। ये देखिए सेंटर से सेंटर मिलाते हुए दोनों साइड से हमारा एक इंच एक्स्ट्रा है जो कि हमारा दबाव में चला जाएगा। तो आप इसको इस तरह से भी चेक कर सकते हैं। सेंटर से सेंटर मिलाते हुए ये दोनों साइड बिल्कुल बराबर रहेंगी एंड जो प्लेट्स का फेस है वो बिल्कुल सेंटर में आएगा टॉप पार्ट के। ये चीज़ आप ध्यान से देख लीजिए। ये देखिए अब चलिए जो हमारा दुपट्टा था मैं उसको दिखा देती हूँ। तो ये दुपट्टा जो है वो हमने कुछ इस तरह से तैयार किया था। इसकी जो प्लेट्स थी वो मैंने दोबारा से डाली हैं। यहाँ प्लेट्स की जो लंबाई थी वो मैंने आपको ग्यारह इंच दिखाई थी, बट इसकी जो इस तरह से लेंथ है वो हम आठ से नौ इंच के बीच में रखेंगे। तो मैंने यहाँ पर नौ इंच रख लिया है। अगर आप कम करना चाहते हैं तो आप बस आठ इंच तक रख सकते हैं। सो इस तरह से प्लेट्स हमने सेट कर ली हैं और ये दुपट्टा मैं आपको पहले ही दिखा चुकी हूँ। सिंपल सा हमारा ये दुपट्टा पहले ही तैयार हो चुका है। अब जो प्लेट्स वाला पार्ट है यहाँ पे मैंने अच्छे से आयरन कर ली है। इसके बाद हमने इनको नीचे की तरफ सेट करना है। तो पहले यहाँ से नीचे की तरफ हम दो इंच पर मार्क करेंगे। उसके बाद जो सबसे पहली वाली प्लेट थी हमारी ये वाली, इसके नीचे हमने इसको इस तरह से रखना है और इसके साथ अटैच करना है। तो नीचे की तरफ हमने दुपट्टा वाला जो फैब्रिक है वो आधा इंच नीचे की तरफ कर दिया और यहाँ से हम पिन लगाकर इसको सिक्योर कर देंगे। देखिए इस तरह से। और अब हमने सिंपली इसके किनारे पर सिलाई लगा देनी है। एंड जो ये दुपट्टा है ये सिर्फ हम प्लेट के साथ, जो फर्स्ट प्लेट है हमारी उसी के साथ हमने अटैच करना है। तो यहाँ पर मैंने किनारे पर एक सिलाई लगाई और उसके आधा इंच दूरी पर एक और सिलाई लगा दी है। सो इस तरह से जो दुपट्टा है वो हमारी फ्रंट की जो प्लेट है उसके साथ अटैच हो गया है। अब इसको हमने इसी तरह से रखना है। और अब हमने अपना जो बैक वाला पार्ट है यानी बैक हमने हाफ सर्कल कट किया था फ्लेयर का, उसको उसके ऊपर रखना है। यहाँ से मिलाते हुए दोनों की जो वेस्ट वाली साइड है वो बिल्कुल बराबर है एंड यहाँ साइड से भी जो लेंथ है वो भी बिल्कुल बराबर है। सेंटर से सेंटर मिलाते हुए चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा एक इंच एक्स्ट्रा है साइड में, उसको हमने बराबर मिलाते हुए सिलाई करनी है। तो ये देखिए ये बिल्कुल बराबर है। बस अब हमने इसकी साइड से एक इंच का दबाव लेते हुए फिटिंग लगा देनी है नीचे तक। सो दोनों साइड में हम इसी तरह से इसकी सिलाई लगा देंगे इस तरह से। सिलाई लगाने के बाद हमने जो इसका घेरा है वो भी क्वार्टर इंच फोल्ड कर लेना है, यानी बैक वाला जो घेरा है वो अभी हमने फोल्ड नहीं किया था तो वो भी अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे। सो इस तरह से हमारा जो घेरा है वो सिलाई लगा ली हमने।
और अब इसको हम सीधी तरफ टर्न कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो हमारा अस्तर है जो हमने पहले ही रेडी कर लिया है, ये देखिए साइड से फिटिंग भी लगाई थी और नीचे जो इसका बॉटम था वो भी हमने फोल्ड कर लिया था। तो इसको हमने सीधा करके रखना है एंड जो हमारा जॉर्जेट वाला फ्लेयर है उसको भी हमने सीधा रखना है। अब इसको इसके अंदर हम इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पर दोनों की जो वेस्ट राउंड है वो बिल्कुल बराबर है। ये देखिए साइड की जो फिटिंग वाली सिलाई है वो हम साइड में आमने सामने रखेंगे और उसके ऊपर आधा इंच का दबाव लेकर सिलाई लगा देंगे। अब ये वेस्ट से जो है एक दूसरे के साथ सिक्योर हो गए हैं। इसके बाद हम अपना टॉप पार्ट लेंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं जो घेरा है टॉप पार्ट की कमर के बिल्कुल बराबर है। अब हमने इसके ऊपर इस तरह से रखना है और घेरे को टॉप पार्ट के साथ अटैच करना है। टॉप पार्ट और घेरे का जो सेंटर है यानी घेरे में जो प्लेट्स वाला पार्ट है वो टॉप पार्ट के बिल्कुल सेंटर के सामने आएगा, वो चीज़ इधर उधर नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ से कमर के बराबर मिलाते हुए हमने आधा इंच का दबाव लेकर सिलाई लगा देनी है। तो लीजिए इस तरह से हमने टॉप पार्ट को घेरे के साथ अटैच कर लिया है और अब इसको ओपन कर लेंगे यानी सीधा कर लेंगे और इसी के साथ हमारा टू इन वन आउटफिट तैयार हो गया है। ये आउटफिट मैंने कम अरज़ के जॉर्जेट के साथ बनाया है। अगर हमारे पास 60 इंच अरज़ की जॉर्जेट है तो उसकी कटिंग दूसरे तरीके से होगी और उसका जो फ्लेयर है वो दूसरे तरीके से यानी और ज़्यादा अच्छा आएगा। सो गाइज़ उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपने लाइक करके शेयर कर दी होगी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड यहाँ एंड स्क्रीन पर क्लिक करके आप ये वीडियो ज़रूर देखें। Thanks for watching.